दोस्तों आज बात करेंगे हम चार ऐसे टॉप मिररलेस कैमरास जो आपको मिल जाएंगे अराउंड 80,000 या अंडर 80,000, दो तीन हज़ार ऊपर नीचे हो सकता है, बट चारों बेहतरीन कैमरा है। बहुत सारे लोगों ने कहा था कि सर आपने अंडर 50 का बनाया, आपने अंडर 1 लाख बनाया, आपने उसके ऊपर के कैमरास दिखाए, लेकिन आपने एक कोई भी ऐसे कैमरास नहीं बताया जो इस सेगमेंट के अंदर आते हों, क्योंकि बहुत सारे ऐसे Photographers हैं जो बिगनर लेवल के ऊपर आ चुके हैं और ऐसे कैमरा ढूंढ रहे हैं स्पेशली मिररलेस में, जहां वो फोटोज़ और videos दोनों अच्छे शूट कर सकें। तो ये चार कैमरा मैं आपके लिए लेके आया हूँ, लेकिन कौन से कैमराज हैं, क्या फीचर्स हैं, क्या है प्रोज एंड कॉन्स इनके, सब चीज़ें मैं आपको बताऊँगा दोस्तों। लेकिन उसके पहले आपसे सिर्फ यही कहना चाहूँगा, welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. तो बात करते हैं भैया नंबर चार की पोजीशन पे कौन सा कैमरा है। तो मेरे हिसाब से Panasonic Lumix का G90 camera जो है ये बहुत ही कमाल का कैमरा है। I don't know India के अंदर Panasonic Lumix के जो कैमराज हैं इतने अंडररेटेड क्यों हैं, लेकिन जो लोग Panasonic Lumix के कैमराज यूज़ करते हैं, चाहे कोई भी मॉडल हो, अगर आप उनसे पूछेंगे when it comes to videography दोस्तों कमाल की परफॉर्मेंस देते हैं Panasonic Lumix के कैमराज। तो आज जो G90 model की मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, ये भी जो है एक 20.3 मेगापिक्सल का कैमरा है। फोर के थर्टी पी आप इसके अंदर जो है वीडियो शूट कर पाएंगे, हालांकि क्रॉपिंग के साथ में आता है। सेंसर जो है ये आपको मिलता है इसके अंदर माइक्रो फोर थर्ड सेंसर जो जी एच फाइव, जी एच फोर या जी एच सिक्स के अंदर था। तो बहुत हालांकि सेंसर का साइज थोड़ा छोटा होता है, बट माइक्रो फोर थर्ड सेंसर पे अगर आपने वीडियो शूट किए होंगे दोस्तों तो बहुत ही बटरी स्मूथ और कमाल की सिनेमैटिक फुटेज जो है ये सेंसर निकाल के देता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखो आपको फ्लिप आउट स्क्रीन भी इसके अंदर इस तरह से मिल रहा है। तो आप इसको अगर आप सोलो शूटर हैं तो इस तरह से आप अपना वीडियो कॉन्टेंट आराम से शूट कर पाएंगे। बात करें अर्गोनॉमिक्स की तो आप देखिए कितने अच्छे से इसको डिज़ाइन किया गया है, बिल्ड क्वालिटी है, बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। बटन्स बहुत अच्छे से यहाँ पर प्लेस किए गए हैं, इजी टू अंडरस्टैंड जो है इसका मेन्यू है दोस्तों। यहाँ मैं आपको बता दूं आपको जो है five stop five axis dual image stabilization two इसके अंदर आपको मिल जाता है। आईएसओ रेंज की बात करें तो 200 से लेकर 25,600 तक की जो है इसकी आईएसओ रेंज है। सिंगल स्लॉट कार्ड है यहाँ पर, 9 फ्रेम्स पर सेकंड आप इसके अंदर कंटिन्यूस शूट कर पाएंगे। बात करें दोस्तों इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की तो मैंने आपको बताया जैसे कि फोर के थर्टी पी तक आप इसमें शूट कर पाएंगे, ऑब्वियसली विद क्रॉप के साथ, बिल्ट इन वाईफाई, ब्लूटूथ सब कुछ आपको मिल रहा है। साथ में आप वीलॉग पे भी इसे आसानी से शूट कर पाएंगे। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर अगर आप सोलो शूटर हैं जैसा मैंने बताया तो आप इसे फ्लिप आउट भी कर सकते हैं इस स्क्रीन को। ये कुछ चीज़ें हैं जो मुझे इसकी बहुत ही अच्छी लगी। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी कुछ प्रोज एंड कॉन्स की। तो यहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ है आपको एक एक्सीलेंट सेंसर मिल रहा है with high dynamic range. Auto focus का जहाँ तक सवाल है दोस्तों, तो अगर आप ए एफ एस मोड पे शूट कर रहे हैं तो बहुत अच्छे से जो है आपको बहुत ही गुड और बहुत ही फास्ट जो है ऑटो फोकस इसके अंदर आपको मिल जाएगा।
बात करें अगर 4K video quality की तो वीडियो क्वालिटी इसकी बहुत ही एक्सीलेंट है दोस्तों, आपको मज़ा आ जाएगा जब आप इस पर वीडियो शूट करेंगे। तो ये सारे जो है इसके मुझे काफ़ी प्रोज लगे। उसके अलावा दोस्तों ये वेदर रेजिस्टेंट है, यानी कि कम्प्लीटली वेदर सील्ड बॉडी है, लॉक प्रोफाइल इसमें आपको मिल रहा है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो इस कैमरा को एक बेहतरीन कैमरा बनाती हैं। अब बात करते हैं कॉन्स की, तो सबसे बड़ा माइनस पॉइंट जो मुझे इसमें नज़र आया वो है दोस्तों, अगर आप कंटिन्यूस फोकस पे शूट कर रहे हो ऑटो फोकस के ऊपर, तो वहाँ पर इसके अंदर जो है DFD auto focus system है, जो आज के ज़माने में 2023 में थोड़ा सा आउटडेटेड लगता है। Because contrast based auto focus के अंदर क्या होता है कि भाई आप शूट कर रहे हो, पीछे ज़्यादा ब्राइटनेस है, तो आप सोलो अगर शूटर हैं तो और कंटिन्यूस आप हिल रहे हैं, डुल रहे हैं, व्लॉगिंग कर रहे हैं या खुद सोलो शूट कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो ऑटो फोकसिंग का जो परफॉर्मेंस है स्पेशली कंटिन्यूस फोकस मोड में, वो थोड़ा सा यहाँ पर ठीक नहीं होगा, वहाँ आपको थोड़ा सावधानी बरतनी होगी। लेकिन अगर आप मैनुअल शूट करते हैं, मैनुअल फोकसिंग करते हैं, तो नथिंग, कोई चिंता की बात ही नहीं है। तो बस ये चीज़ मुझे थोड़ी सी इसके अंदर माइनस पॉइंट लगा। फोर के का जो अप टू थर्टी आप इसमें शूट कर पाएंगे, अप टू थर्टी पी, तो वहाँ पर भी जो है आपकी जो वीडियो फुटेज है वो क्रॉपिंग के साथ में आ रही है, ये भी मुझे एक थोड़ा सा माइनस पॉइंट लगा। और एक चीज़ मुझे जो ख़राब लगी वो ये लगी कि भाई 2023 इसके अंदर इसके अंदर यू एस बी टू है, तो आजकल उसके काफ़ी हायर वर्जन आ गए हैं, तो पता नहीं ऐसा क्यों किया है। ओवरऑल ये कैमरा किन के लिए दोस्तों, अगर आपका बजट अराउंड 80,000 है तो इस पे आप जा सकते हो। आज की प्राइस की बात करें तो 84,000 के अंदर ये आपको Panasonic Lumix g90 मिल रहा है शॉप के अंदर, with kit lens 12 to 60 kit lens इसके साथ में आता है, और उसके साथ ही मैं आपको प्राइस बता रहा हूँ। और उसके अलावा अगर आप एक बिगनर लेवल के ऊपर आ चुके हैं, आपको videography सीखनी है, आपको photography भी सीखनी है, दोनों काम आप करते हैं, ज़्यादा videography का काम है और फोटोज़ भी आप लेते हैं और कंटेंट क्रिएशन का काम करते हैं, यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं, इंस्टाग्राम की रील्स बनाते हैं, तो भैया बहुत ही अच्छा कैमरा है, सीखने के लिए बहुत अच्छा कैमरा है। इसके ऊपर आप अच्छा खासा एक सेमी प्रोफेशनल काम बहुत आसानी से कर पाएंगे, चाहे वो वेडिंग का हो, चाहे ई कॉमर्स का हो, चाहे अलग अलग तरह के वीडियो कंटेंट क्रिएशन का काम हो। This camera is really good for that. अब बात करते हैं नंबर तीन की पोजीशन पे कौन सा कैमरा रहेगा, तो यहाँ पर मिलेगा दोस्तों आपको nikon z50। थोड़ा आके टाइम हो गया है but still very relevant camera in 2023। अब बात करें अगर इसके हम मेगापिक्सल्स की, तो यहाँ आपको 20.9 मेगापिक्सल का जो है आपको देखिए ये कैमरा सेंसर मिल जाता है। क्रॉप सेंसर है हालांकि, एक्सपीड सिक्स इमेज प्रोसेसर आपको इसके अंदर मिल जाएगा। आप शूट कर पाएंगे इसमें U H D four K and full H D A video recording. यहाँ अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको मिलता है two point three six million dot का जो है ऑलेड आपको जो है एक इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर मिल जाएगा। 3.2 इंच की आप देख पा रहे हो ये जो है दोस्तों यहाँ पर आपको मिल रहा है टिल्टिंग टच स्क्रीन। बात करें आईएसओ रेंज की तो 100 से लेके आपको 51,200 तक का जो है आपको आईएसओ रेंज मिल जाएगा। अर्गोनॉमिक्स जो है इसके बहुत ही अच्छे हैं दोस्तों, कितने अच्छे से आप देख पा रहे हो इसको डिज़ाइन किया है, बहुत ही लाइट वेट और कॉम्पैक्ट जो है ये कैमरा है दोस्तों। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं 209 point hybrid auto focus eye detection.
और बिल्ट इन वाईफाई, ब्लूटूथ वगैरह वगैरह आपको मिल जाएगा। अब ये जो कैमरा आता है दोस्तों आता है 1650 किट लेंस के साथ में। और अगर हम बात करें इसकी प्राइस की तो आज की डेट में 72,000 के अंदर ये आपको स्टोर के अंदर मिल रहा है। जो मैंने जैसे मैंने बताया आज मैं खड़ा हूँ भगत फोटो स्टोर के अंदर, जो कि यहाँ का बहुत ही एक फेमस जयपुर का एक स्टोर है। डिफरेंट ब्रांड्स आपको यहाँ मिल जाएंगे, आप फील भी कर सकते हैं, आके चेक कर सकते हैं, टेस्ट फुटेज लेके देख सकते हैं। इनका जो लिंक है Instagram का मैंने नीचे लगा दिया डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर आप Instagram पर जाके इनका एड्रेस नंबर वगैरह सब आपको मिल जाएगा। तो thanks to Bhagat photo store जिन्होंने आज ये सारे कैमराज हमको प्रोवाइड किए। अगर आप में से कुछ लोग इसे यूज़ कर रहे हैं तो आप बताइए आप लोगों का इतने सालों में एक्सपीरियंस कैसा रहा nikon z50 के साथ में। अभी किन लोगों के लिए दोस्तों, मेरे हिसाब से दोस्तों ये उन लोगों के लिए है जिनका काम जो है फ़ोटोज़ का 50% है और 50% वीडियोस का। तो अगर आपकी दोनों 50-50% करते हैं तो बहुत ही अच्छा एक कॉम्बिनेशन रहेगा, एक परफेक्ट हाइब्रिड कैमरा है अंडर 80,000 रुपीज़ के अंदर। बात करें अगर इसके प्रोज एंड कॉन्स की तो यहाँ पर दोस्तों आ, मैं ये कहूँगा कि इसमें कोई ज़्यादा कॉन्स नहीं है, सारी अच्छी चीज़ें ही हैं। खाली इसका जो मुझे फ्लिप आउट स्क्रीन है ना वो मुझे कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आया। देखिए इस तरह का आजकल सब जगह फ्लिप आउट स्क्रीन आ रहा है और ये जो है ये थोड़ा टिल्ट स्क्रीन है, तो ये थोड़ा सा एक मुझे इसके अंदर माइनस पॉइंट लगा। बैटरी लाइफ उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, I think तीन सौ दो सौ नब्बे शॉट्स ही आपको इसमें मिल जाते हैं। हालांकि मिररलेस कैमरास के अंदर यार मैं तो इतने सारे देखे हैं, आपको दो तीन बैटरीज या दो बैटरीज तो एटलीस्ट आपको खरीदनी पड़ती है रिस्पेक्टिव ऑफ एनी मॉडल जो भी आप यूज़ कर रहे हैं। तो बैटरी लाइफ उतनी अच्छी नहीं है। ग्रिप इसकी सोसो है, बिल्ड क्वालिटी हालांकि काफ़ी अच्छी है। इसके अंदर आपको काफ़ी सारे जो लेंसेज हैं निकॉन के, अब काफ़ी मिररलेस लेंसेज आ गए हैं, तो वो सीरीज़ आपको पूरी मिल जाएगी। तो एक अच्छा खासा इसके अंदर आप प्रोफेशनल लेवल का, सेमी प्रोफेशनल लेवल का काम कर सकते हैं, वो चाहे वेडिंग हो, ई कॉमर्स हो, मॉडलिंग पोर्टफोलियोज हो, फैशन photography हो, पोर्ट्रेट photography हो, कॉर्पोरेट पोर्ट्रेट्स, वो सारे इस पर शूट कर पाएंगे। और काफ़ी सारा वीडियो कॉन्टेंट, चाहे वो डिजिटल मीडिया के लिए हो, चाहे आजकल यूट्यूब वीडियोज़ हो, वो सब भी आप इसके ऊपर शूट कर सकते हैं। तो राइट प्राइस के अंदर एक राइट कैमरा है। अब बात करते हैं नंबर टू की पोजीशन पे कौन सा कैमरा है, तो यहाँ मैंने दोस्तों रखा है सोनी का A6400। अब ये जो कैमरा है नंबर टू पोजीशन में मैंने क्यों रखा है उसे मैं बाद में बताऊंगा। पहले हम बात कर लेते हैं इसके कुछ खास फीचर्स की। तो यहाँ दोस्तों आपको मिल रहा है, देखिए कितना अच्छे से इसको डिजाइन किया, कितना स्लीक और कितना कॉम्पैक्ट जो है ये कैमरा है। 24.2 मेगापिक्सल का जो है दोस्तों ये कैमरा है, क्रॉप सेंसर के साथ में है। यहाँ पर आपको मिल जाता है real time eye focus, auto focus और रियल टाइम ट्रैकिंग आपको इसमें मिल जाएगी। यहाँ पर अगर हम बात करें, देखिए इस तरह से जो इसका स्क्रीन जो है ये सेल्फी एलसीडी स्क्रीन आपको मिल जाता है, आप रिकॉर्ड करते वक्त खुद को देख सकते हैं। उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पर ये जो है आप पूरा जो स्क्रीन है करीब तीन इंच का आपको स्क्रीन मिल रहा है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो ये देखिए रेंज फाइंडर स्टाइल का जो है ये आपको यहाँ पर एक ईवीएफ मिल रहा है जो कि 2.36 मिलियन डॉट का ऑलेड ईएफ है। और अगर हम बात करें यहाँ पर इसके वीडियो फीचर्स की तो यहाँ 4K में शूट कर पाएंगे आप, S-Log 3 में शूट कर पाएंगे, इसके अंदर आप शूट कर पाएंगे HLG के अंदर भी। और अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर इसके ऑटो फोकस सिस्टम की तो यहाँ पर आपको 425 फेस डिटेक्शन जो है, contrast detection, auto focus points आपको मिलते हैं अप टू 11 FPS।
आप इसके अंदर शूट कर पाएंगे। और जो आईएसओ रेंज है वो इसकी काफ़ी अच्छी लगी, वो आपको करीब मिल जाती है 102400 तक। तो लो लाइट के अंदर भी ये कैमरा बहुत अच्छे से परफॉर्म करता है। अब मैंने आपको बताया क्यों मुझे ये कैमरा नंबर टू पे मैंने रखा, उसका एक कारण तो ये है दोस्तों, यहाँ पर आपको एक तो रिकॉर्डिंग लिमिट है वो अनलिमिटेड है, वो आपको मिल रही है जब आप वीडियो शूट कर रहे हैं। नंबर टू जो है, because ये सोनी का कैमरा है तो यहाँ पर आपको लेंसेज के ऑप्शंस काफ़ी सारे मिल जाते हैं, यानी कि थर्ड पार्टी के ऑप्शंस। अगर आपका बजट सोनी लेंसेज का नहीं है तो यहाँ आप टैमरॉन के, सिग्मा के, आप सैमयांग के, जाइस के लेंसेज भी जो है इसके अंदर आसानी से यूज़ कर पाएंगे, जिस वजह से ये जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी सॉलिड बन जाता है। अब ये कैमरा किन लोगों के लिए दोस्तों, मैं मेरे हिसाब से ये कैमरा उन लोगों के लिए जो बहुत सीरियस वीडियोग्राफर्स हैं, तो यहाँ पर आपको ऑटो फोकसिंग बहुत कमाल की मिल रही है, लो लाइट फीचर आपको बहुत अच्छा मिल रहा है। बैटरी लाइफ मुझे इसकी इतनी अच्छी लगी नहीं, हालांकि मैंने इस पर एक वीडियो पूरा रिव्यू किया था, वो आप देखिएगा। लेकिन अगर आपका videography का काम ज़्यादा है तो I will recommend to those people जो videography ज़्यादा करते हैं, photography videography दोनों कर पाएंगे तो हम कह सकते हैं एक अच्छा खासा हाइब्रिड कैमरा है। बात करें अगर इसके प्रोज एंड कॉन्स की, तो यहाँ पे पुअर बैटरी लाइफ मुझे लगी। यहाँ पर जो इसका मेन्यू है दोस्तों वो मुझे उतना पसंद नहीं आया, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। अगर आप ये कैमरा खरीदेंगे तो आपको इसका मेन्यू समझने में काफ़ी टाइम जाने वाला है, जो कि अब सोनी के जो नए कैमराज हैं उसमें मेन्यू को थोड़ा ईजी किया है, but this is this menu is really complicated. तो हालांकि इतना कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं है, बट मतलब टाइम कंज्यूमिंग है। आप जब इस कैमरा को खरीदेंगे तो आपको काफ़ी जो है स्ट्रगल करना पड़ेगा मेन्यू के साथ में। बाकी इसमें सारी चीज़ें अच्छी हैं। अब कहना चाहे तो ये जो स्क्रीन है थोड़ा सा ओल्ड फैशन लगा मेरे को, इसके जो जो टेक्नोलॉजी है वो कोई नई वाली नहीं है, और ये एक प्रॉपर जो है जो हम कह सकते हैं एक व्यू फाइंडर नहीं है, ये थोड़ा रेंज फाइंडर स्टाइल का है। बट अगर पूरा यहाँ पर एक बीच में एक अच्छा खासा जैसे कैमराज में होता है वैसा देते तो ज़्यादा अच्छा रहता। ओवरऑल ये कैमरा की जो वीडियो कैपेबिलिटीज़ हैं उसने मुझे ज़्यादा इंप्रेस किया कंपेयर टू photography. तो अगर videography का काम ज़्यादा है तो ये कैमरा बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, बट अगर आप photography भी करते हैं साथ साथ तो भी ये कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है। अब दोस्तों अगर बात करें इसकी प्राइस की तो Sony A6400 आपको मिल रहा है एट्टी थाउजेंड रुपीज़ में with this kit lens sixteen to fifty. तो बहुत ही सही प्राइस के अंदर आपको एक अच्छा हाइब्रिड कैमरा मिल रहा है। अब बात करते हैं नंबर वन पोजीशन पे कौन सा कैमरा है, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने नंबर वन पोजीशन पे रखा है कैनन का आर टेन। ये एक परफेक्ट हाइब्रिड कैमरा है। अगर आप photography videography दोनों बराबर करते हैं और दोनों में आपको अच्छे फीचर्स चाहिए तो canon r10 वहाँ पर एकदम खरा उतरता है दोस्तों। अब यहाँ पर मैं आपको बात करूँ इस प्राइस के अंदर इससे बढ़िया हाइब्रिड कैमरा कोई हो ही नहीं सकता। अब इसकी जो सेलिंग प्राइस है आज की डेट में वो है इसका सेवेंटी नाइन थाउजेंड, क्योंकि शायद इसका एम आर पी भी कुछ बढ़ गया है, बट सेवेंटी नाइन थाउजेंड में आपको एक ऐसी बॉडी मिल रही है जिसमें आप ना केवल अच्छी फोटोज़ निकाल पाएंगे बल्कि अच्छी खासी videography कर पाएंगे। बात करते हैं कुछ फीचर्स की, यहाँ मैं आपको देखिए खोल के दिखाता हूँ। ये इसका जो है आपको मिल रहा है यहाँ पर 24.2 मेगापिक्सल का A P S C CMOS sensor आपको मिल रहा है। इसके अंदर आपको मिल जाता है dual pixel CMOS auto focus two. और बात करें अगर इसकी वीडियो कैपेबिलिटीज़ की तो यहाँ पर वीडियो कैपेबिलिटीज़ में आप इसमें फोर के थर्टी तक शूट कर पाएंगे, फोर के सिक्सटी आप शूट कर पाएंगे बट विद क्रॉपिंग के साथ, और H D R P Q ये सब आप इसके अंदर जो है फीचर यूज़ कर सकते हैं। ट्वेंटी थ्री फ्रेम्स पर सेकेंड आप इलेक्ट्रॉनिक शटर पे इसमें शूट कर पाएंगे। इसकी ग्रिप काफ़ी डीप लगी और टोटल अर्गोनॉमिक्स अगर हम देखें तो बहुत ही अच्छे से इसको डिज़ाइन किया, आप देख सकते हैं सही एकदम इसके बटन्स बहुत ईजी टू अंडरस्टैंड हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें दोस्तों तो अगर आप इस कैमरा को लोगे तो कुछ ही मिनटों में आप इसे इस्तेमाल करना शुरू कर दोगे। बहुत ही अच्छी फिनिश, लाइट वेट, कॉम्पैक्ट है, तो everything is good about this camera. बात करें यहाँ पर अगर हम इसके ऑल ई डी एफ की, तो ये 2.36 मिलियन का जो है आपको मिल रहा है यहाँ पर ऑल ई डी एफ, और 1.0 मिलियन डॉट का आपको मिल रहा है। ये देखिए वेरी एंगल स्क्रीन, तो व्लॉगिंग व्लॉगिंग के लिए भी एक बहुत ही अच्छा कैमरा है, आप देख पा रहे हो। इस तरह से आप इसको व्लॉगिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर वाईफाई, ब्लूटूथ ये सब आपको मिल जाएंगे, मल्टी फंक्शन शू ये सब आपको जो है इसके अंदर मिल रहे हैं दोस्तों। सो ओवरऑल ये जो है एक परफेक्ट हाइब्रिड कैमरा है। अब अगर बात करें दोस्तों इसके कुछ कॉन्स की, कि जगलिंग सबसे बड़ा जो कॉन मुझे नजर आया वो है कि इसमें फोर के सिक्सटी पी पे आप शूट कर पाएंगे, लेकिन जो वीडियो फुटेज है वो पूरी क्रॉपिंग के साथ आपको मिलेगी। तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी ख़राब लगी यार, इतना अच्छा कैमरा बनाया है, अगर, अगर, अगर विदाउट क्रॉपिंग मिलता तो और भी अच्छा रहता। उसके बाद दूसरा जो सबसे मेजर माइनस पॉइंट है दोस्तों वो इसमें लगा कि इसमें कोई भी जो है there is no image, there is no in body image stabilization, तो कोई इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है। तो भैया ये एक बहुत ही बड़ा एक माइनस पॉइंट है। हालांकि कैनन के जो और हायर मॉडल्स हैं उनका uh, आप देखोगे आईबिस तो बहुत ही कमाल का है, बट इसके अंदर जो है आपको कोई भी there is no image in body image stabilization, तो उस वजह से ये काफ़ी एक मुझे बहुत ही बड़ा माइनस पॉइंट लगा। तो हैंड हेल्ड आप शूट करोगे तो फुटेज उतनी स्मूथ नहीं आएगी। एक चीज़ मुझे इसमें ख़राब लगी वो है इसके अंदर सिंगल कार्ड स्लॉट मिल रहा है, वो भी नीचे की साइड में है, तो इसकी पोजीशनिंग मुझे थोड़ी सी ठीक नहीं लगी। देखिए यहाँ पर इसका सिंगल कार्ड स्लॉट है, डबल होता तो अच्छा रहता। And last but not the least, यहाँ पर आप देख रहे हो जो व्यू फाइंडर है ये काफ़ी स्मॉल साइज़ का है, तो ये भी मुझे थोड़ा सा एक माइनस पॉइंट लगा। बट इसके प्लस पॉइंट इतने सारे हैं कि ये आप अगर इस पैसे के अंदर आपको इस कैमरा बॉडी मिल रही है canon r10, तो आप अच्छी खासी videography, अच्छी खासी photography, आप सब चीज़ें इसके अंदर कर पाओगे दोस्तों। तो ओवरऑल ये जो आज चार कैमराज आपको मिररलेस मैंने दिखाए, आपको, आपको सबसे ज़्यादा पसंद कौन सा आया, और अगर आपको मान लीजिए कोई कैमरा खरीदना हो तो आप इन चारों में से कौन सा कैमरा खरीदना चाहेंगे और क्यों खरीदना चाहेंगे, नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पर मैं सबसे बड़ा thank you बोलना चाहूँगा भगत फोटोज़ को, जो यहाँ का जयपुर का काफ़ी बड़ा स्टोर है और यहाँ मल्टी ब्रांड्स के सारे कैमराज आपको मिल जाते हैं। तो आज जब मैं अपने शूटिंग स्केड्यूल से यहाँ पर आया, वीडियो को मैंने बनाने की कोशिश की तो उन्होंने सारे कैमराज अवेलेबल करा दिए हमारे लिए ताकि हम इनके बारे में बात कर सकें। सो थैंक्स टू देम। इनका इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन लगा दिया है, तो वहाँ पर जाके आप इनका एड्रेस वेड्रेस या आपको जो भी डीएम करना हो वहाँ कर सकते हैं इन कैमरा के रिगार्डिंग। आपका फेवरेट कौन सा कैमरा है मुझे कमेंट करके नीचे जरूर बताइएगा। आपके कमेंट्स का रहेगा मुझे इंतजार। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.